नमस्कार दोस्तों आप सभी का दोबारा फिर से स्वागा थे मेरा चैनल इंडियान बाइक के इस एपिसोड में और आप देख रहे हो यह जो बाइक यह है यामाहा का सैलूटो 125cc with UBS ब्रेकिंग सिस्टम and डिस बेरियंट तो इसका और एक कलर है RX में वो ड्राम में था लेकिन 125 में डिसक के साभ भी से लया गया है इस कलर देखने में बहुत ही खुबसरत है और इस कलर का नाम है सनैपी सियान तो आईए यह जो ब्रेकिंग सिस्टम है इस ब्रेकिंग सिस्टम के बारे में थोड़ा बात कर रहे थे इसमें तीन चीज है इस ब्रेकिंग में UBS में Unified Breaking System पहला Reduce Breaking Distance आपका जो ब्रेकिंग डिस्टेंस होता है ब्रेक करने के समय जो गारी थोड़ा आगे चला जाता है वो नहीं होगा वो कम हो जाएगा Better Handling During Breaking अब जब ब्रेकिंग करोगे तो गारी किसी भी तरफ हिलेगा नहीं बिल्कुल बैलेंस में सिधा रहेगा Smoother Chassis Behavior During Breaking जो Chassis है वाइक का उसका जो ब्रेकिंग होगा जो स्वभाव होगा वो पर्फेक्ट होगा तो ये कहा जा रहा है इस ब्रेकिंग में इसका काम कैसे करना करता है काम पीछे की और की ब्रेक को आप जब दबाओगे तो पीछे के और एक मेकानिजम है जो सामने और पीछे का दोनों का ब्रेक को एड़्जस्ट करके बिल्कूल बैलेंस करके आप किसी भी स्पीड में हो बाइक को धीरे-धीरे बिल्कूल आराम से रोग देगा वो भी आपके पैनिक ब्रेकिंग के दौरान ब्लकुल जैसे EBS काम करता है ये बिलकुल पैनिक ब्रेकिंग के दोरान ही काम करता है आपको बस पैरों का ब्रेक मारना है और गारी अटोमेटिकली रुख जाएगा तो आईए इस बाइक के फूल स्पेसिफिकेशन के बारे में मैं कुछ कह दू क्योंकि ये जानना जरूरी है हाला कि मेरा हिंदी इतना बहतर नहीं है दोस्तो लेकिन फिर भी मैं आपसे कहता हूँ कि आप मेरे भाशा पे मत जाओ आप सिफ बाइक की अपडेट को देखो ताकि आप जब खरीदने जाओ शोरूम में तो आपको एक बिल्कुल नया मॉडल मिल जाए या फिर आप आज ही जा रहे हो आपको पता ही नहीं के एक मॉडल नया आ चुका है तो आप एक या दो इक आप रुख जाओ आपको ये मॉडल मिल जाएगा इंडिया का हर जगा हालाकि मैं जो वीडियो बना रहा हूँ यहें वेस्ट बेंगल बे मुर्शिदाबाद दिस्टिक बरहुमपूर सिटी है मेरा नाम और यहें बरहुमपूर सिटी का में डिलर या महा सोरूम तो आएए दोस्तो इस बैक के बारे में कुछ बाते कर लेते हैं जैसे यह 125 Blue Core इंजिन के साथ आता है एक्स्टा स्ट्रायल विठ एक्स्टा स्टॉपिंग पावार के साथ इसका front cowl with windscreen जो front cowl है उसमें windscreen दिया गया है और इसका जो horn है वो large है तो आवाज भी पहले से बहतर होगा engine है इसका air cool four stroke SOHC2 valve displacement है 125 cc इसका bore है 52.4 mm stroke 57.9 mm comprehension ratio है 10.0 is to 1 horsepower है इसका 6.1 kilowatt 8.3 p8 7000 rpm इसका torque है 10.1 newton meter 4500 rpm इसका starting system है electric start with kick start इत्में आपको दोनों ही मिलता है lubrication है इसका weight sump cylinder layout है इसका single cylinder इसका clutch type है weight multi-plate disc इसका ignition system है CDI capacitor discharge ignitions ये carburetor वाला भर्षान है ये FI नहीं है इसका battery है AB5LB by 12 mm X5LB 12 volt 5.0 AH10HR इसका जो headlight है बो है halogen bulb 12 volt 35 by 35 watt into 1 इसका जो transmission type है बो है constant mass 4 speed gearbox के साथ आता है इसका dimension है spike का बो है length है 2035 mm, width है 710 mm, height है 1080 mm इसका curve weight है 114 kg, इसका wheel base है 1265 mm, ground clearance है 180 mm इसका tank capacity है बो है 7.6 liter, इसका engine oil जो capacity है मतलब के जो आप engine में जो तेल आप डालते हो बो है 1.10 liter, इसका seat height है 805 mm, इसका frame type है diamond type, इसका suspension है telescopic fork और rear में है swing arm, इसका back drive है disc, सामने के और है इसके में disc, और पिछे की और है इसका drum इसका tire size font में है 80 by 100 1847p tubeless, इसका rear में जो tire है उसका size है 80 by 100 1854p tubeless इसका tail light जो है बो है 12 volt का 21 by 5 watt into 1, इसका जो turn signal light है बो है 12 volt 10 watt का into 2 इसका जो price है बो 1.16645 रुपे, हाँ बिल्कुल, मेरे city में ये जो 100 प्राइज है बो है 61,645 रुपे, ये मैंने OX side से निया है तो अभी तक इस गारी का price market में शायद नहीं आया है गारी अभी आभी आया है, जो unload होने के बाद जो होता है उसका बाद जो processing चलता है वो process चल रहा है दोस्तों लेकिन मैंने आपको update दे दिया, ये खुबसरत sticker दिया गया है, इसमें 125 अब लिखा गया है नया sticker के साथ, engine बहतरीन है आपको bike पहले से refresh मिलेगा और भी बहतर मिलेगा, sitting watchers इसका बहतर है, soft है और इसका जो chain guard है वो plastic का नहीं है, वो metal का है, इसका chain guard बहतरीन है और क्या कहू, bike हर तरफ से बहतरीन है, लेकिन एक ही बात में कहूंगा सच में, क्योंके मैंने वीडियो बनाया क्योंके गाड़ी आता है और निकल जाता है, रहता नहीं है, तो इसका पूरा fittings में आपको देखा नहीं पाया लेकिन overall आपको bike मिल गया, और एक बात आपको जो rear view mirror मिलता है, वो कैसा होगा, वो आप showroom में देख लेना fittings के बाद, इसमें सब कुछ मेंने दिखा है, बस इसका fittings complete नहीं है इसके लिए मैं आपको engine का जो sound है बहुत सुना नहीं पाया, इसका मतलब यह नहीं कि आप कुछ भी सुन नहीं पाओगे, आप showroom में जाके सब कुछ जानने ना मुझे सब कुछ मालूम है, ऐसा नहीं है, मुझे जितना मालूम है, मैंने आपसे कहा सर अगर आपको और कुछ जादा जानना है, आप showroom से जाके पूछो, showroom में जाके आप पूछ लेना, आपको और भी details मिल जाएंगे तो आप इसे cash में भी खड़िश सकते हो, या फिर installment में भी खड़िश सकते हो, ये आपका उपर depend करता है cash से आप खड़िदोगे तो मेरे हिसाब से bike का जो braking system है, वो बहुत ही बहतरीन है, grab rail बहुत ही मजबूत है, metal का है और मैं कहूंगा कि इसी variant के साथ आप जाओ, नय वेले 2019 edition के साथ, क्योंकि इसका जो braking है, unified braking system, सच में बहतरीन braking system है तो दोस्तो आप test drive जरूर करो खरिदने से पहले, क्योंकि खरिदने के बाद इसे आप return नहीं कर पाओगे तो हर एक bike का मेरे वीडियो में, जितना भी bike है मैं कहूंगा, खरिदने से पहले आप test drive करो, test drive में आपको कोही नहीं रोकेगा, आपको कोही नहीं कहेगा कि bike खरिदने के लिए आप showroom में जाने से आपको नहीं कहा जाएगा कि आप गारी आप खरीदो तो गारी खरिदने के लिए कोई showroom में नहीं जाता है, आप बीना खरिदने चाहो तो भी आप showroom में जा सकते हो, आप free test drive कर सकते हो, आप जुरे रहो हर एक company के साथ किया update आने वाला है तो दोस्तो अभी तक के लिए इतना ही, अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा, अगर आप कोई update अच्छा लगा, तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, जादा से जादा लाइक कीजिए, लाइक कम हो रहा है दोस्तो, मैं इतना hard work कर रहा हूँ, मुझे लाइ जी बाइक को खरीदने जा रहे, लेकिन शोरूम में बाइक अबे लेवल नहीं हुआ है अभी, तो वो शायद एक और दो हपते रुख जाएगा, फिर वो इस बाइक को खरीद लेगा दोस्तो, इसलिए मैं कहरा हूँ, कि आप जादा से जादा इसे से शेयर करो, और मेरे च चैनल पर, पर मैं कोशिश करूँगा बाइक के वीडियो लाने का सबसे पहले, तो अभी तक के लिए इतना ही दोस्तो, आप मेरे साथ इसी तरह जुरे रहो, और मुझे साथ दो, आपका साथ मुझे चाहिए, आपके बिना में कुछ नहीं, आपके बिना सचमे में कुछ न तो आपका साथ मुझे चाहिए इसी तरह आप रहो मेरे साथ जुरे होए थैंक यू दोस्तो अब सभी को दिल से थैंक यू झाल